सो हे गाइस, welcome आपका एक न्यू ब्लॉग में। मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त SHEKHAR A traveler. तो मैं आज जा रहा हूं खटीमा से, फिलहाल परी परिताल करके एक जगह है वहां जा रहे हैं, लेकिन उससे पहले हम मिलेंगे distance between वाले subham Gupta से। उनको मैंने देनी है अपनी ये स्कूटी। मैं आ गया हूँ अभी नानकमत्ता, अपने होम प्लेस से लगभग बीस पच्चीस किलोमीटर दूर, और ये है नानकमत्ता का ताल जो कि दिख ही नहीं रहा है, इतना कोहरा है भाई। और कोहरे में कर रहा हूँ मोटो व्लॉगिंग। तो भाई आपके लिए कैसी कैसी वीडियोस लेकर आ रहा हूँ। देखो देखो कितनी बुरी तरीके से कोहरा लगा हुआ है, हाथ काम करना बंद कर दिया। मेरे पास ग्लव्स नहीं है भाई, तो एक चीज़ पता चली कि ठंडी में कहीं भी जाना तो ग्लव्स लेके जाना, तो ग्लव्स जरूर परचेज करने पड़ेंगे। पीछे देख रहे हैं आप डैम। मैं सोचा कि खटीमा से नानकमत्ता में आके इंट्रो बनाऊंगा, किसके बाप का इंट्रो। और ये आ रही है गाड़ी, दिख रही है आपको? दिख रही है गाड़ी? नहीं दिख रही होगी। सो चलते हैं, ब्लॉग थोड़ी लंबी हो जाएगी, और चलते हैं जोलीकोट की तरफ। सो आप देख रहे हैं ये गाड़ी निकली और दिखी नहीं होगी आपको, इतना भयंकर का कोहरा लगा हुआ है। सो चलते हैं मोटो ब्लॉग में आगे की तरफ, और मैं जल्दी से जल्दी पहुंचता हूं और रास्ते की ब्यूटीफुल व्यू आपको दिखाता हूं। सो ये आ गया भाई खटीमा चौराहा, सॉरी कंजाबाग चौराहा, जो कि मेरा होम प्लेस वाला चौराहा है। और यहाँ से हम मुड़ गए हल्द्वानी रोड की तरफ। ये है सितारगंज रोड। और भाई इतना कोहरा है, इतना कोहरा है कि क्या बताऊं यार। और ये ये जो लग रहा है ये मेला होने वाला है, तो, तो कल से आप देखेंगे, यानी सॉरी आज से अठारह तारीख से यहाँ पर मेला है शायद। ये <laughs> मेरी वीडियो तो पता नहीं कब अपलोड होगी। सो गाइज ये हम जा रहे हैं अभी सितारगंज की तरफ, और इसके बाद फिर आएगा नानकमत्ता। तो ये है नेशनल हाईवे एक सौ पच्चीस और ये सीधा जाता है रुद्रपुर। तो फिलहाल हम रुद्रपुर नहीं जाएंगे, और आते मैं सोच रहा हूँ चोरगलिया वाले रास्ते से सीधा कट के मुझे जाना है जोलीकोट, और वहाँ distance between वाले subham Gupta से मिलना है, और उसके बाद हम चलेंगे अपने अगले डेस्टिनेशन की तरफ। सो गाइस बने रहिए। और सामने है German shepherd. So hey guys, ये आ गया अपना झनकट वाला टोल नाका, जो कि खटीमा इंटर करने के लिए और खटीमा से बाहर निकल निकलने के लिए आपको रोकड़ा खर्च करना पड़ता है। बट मैं सबसे अच्छी चीज़ बताऊं कि टू व्हीलर के लिए आपको पैसा खर्चा नहीं करना पड़ता है। सो ये है टोल नाका खटीमा। रुक जाना नहीं तू कहीं हार के, कांटों पे चल के मिलेंगे साए बहार के। और राही ओ राही ओ राही ओ राही, ये है नानक मत्ता, क्रॉस कर रहा हूँ मैं, ये है नानक मत्ता का ब्रिज और कुछ नहीं दिख रहा भाई, पानी की वजह से ऐसा कोहरा लगा हुआ है। ये देखो आप कैसा कोहरा लगा हुआ है यार, कोहरे में मोटो ब्लॉगिंग भाई, ये भी नया एक्सपीरियंस है पता है। और पता है ये इस तरफ है डैम, तो वो डैम के ऊपर पूरे कोहरा ऐसे छा रहा है, क्या बताऊं यार आपको। मतलब ऐसा लग रहा है कि कोई गर्म पानी है और उसकी भाप निकल रही है, इतनी बुरी हालत है। और सुबह का बज गया अभी सात और इतनी बुरी हालत है भाई, क्या बताऊं। तो चलता हूँ, मैं जा रहा हूँ जोलीकोट की तरफ और आपको distance between वाले subham Gupta, जिनकी आप ब्लॉग देखते रहते होगे यार, हर बंदे ने देखी उनकी ब्लॉग, तो उनको मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो बने रहिए, धीरे धीरे कुंजुम कुंजुम करके चल रहा हूँ क्योंकि कोहरा इतना ज़्यादा है यार कि मुझे थोड़ी स्लो करके चलना पड़ा। देख रहा हूँ मुझे गाड़ियाँ क्रॉस कर कर करके आ रही हैं, लेकिन भाई जान है तो जहान है। मोटो ब्लॉग मीनिंग के मोटो ब्लॉग का ये मीनिंग नहीं होता कि मैं आपको अस्सी सत्तर की स्पीड में व्हीकल चला के दिखाऊं, नहीं। मोटो ब्लॉग का ये होता कि आपने रास्ते का एंजॉय करना है और अपने व्यूअर जितने भी देख रहे हैं उन सबसे उन सबको भी एंजॉय कराना है। सो ये लिखा हुआ है नानक मत्ता डैम का बोर्ड लगा हुआ है, स्पेशली पेट्रोल से चलने वाली और इंजन वाली बोट आ रखी है, उन बोटों का वो बोट चलती है अभी नानक मत्ता में, तो उनका बोर्ड लगा हुआ है। सो बने रहिए और चलते हैं, रास्ते के जो कुछ खूबसूरत व्यू है वो आपको दिखाऊंगा। बाकी उसके बाद जब हल्द्वानी पहुंचेंगे और हिल एरिया की व्यू, तो वहाँ वहाँ तो धूप आई होगी भाई, तो वहाँ का भी व्यू आपको दिखाऊंगा। भाई ये भैया ने आग लगाई है, आग <laughs> लगाई है मतलब कि आग सेकने के लिए। और ये छोटे भैया हैं और ये मेरी वीडियो देख रहे थे यार। भैया क्या नाम है आपका?
सुमित कुमार।
अमित कुमार। तो ये भैया देखो वीडियो देख रहे हैं और ये मुझे देखते ही पहचान गए। अमित कुमार भैया कहाँ रहते हो आप? इधर
जी यहाँ पे सामने घर है।
सामने घर है सितारगंज में?
ना ये सामने।
हाँ चलो अच्छी बात है। क्या पी रहे हो? चाय? चाय है, काली चाय। <laughs> सो ये है अमित कुमार भैया। और भाई बहुत ठंड है, ऐसे जहाँ जहाँ पर आग मिलती है मैं सेकता हुआ जाऊँगा। अभी जा रहे हैं सितारगंज की तरफ और ये ब्रिज कर दिया क्रॉस, और अभी नेक्स्ट जो आएगा सितारगंज। सितारगंज से फिर हम थोड़ा सा रास्ता ख़राब है तो, लेकिन हम जाएंगे वाया चोरगलिया, और चोरगलिया से हम जाएंगे सीधा जोलीकोट, और जोलीकोट में मिलेंगे distance between वाले subham Gupta भैया से। सो ये आ गया है सितारगंज का सर्कल और हमें निकलना है सीधा चोरगलिया वाली रोड पर।
तो दोस्तों ये आ गया चोरगलिया का बाजार, चोरगलिया मार्केट। और अभी हम जा रहे हैं गोलापार की तरफ। <laughs> तो थोड़ी देर पहले मुझे नाम याद नहीं आ रहा था, गोलापार। इतनी ज़्यादा ठंड है भाई, दिमाग भी काम करना बंद कर देता है। लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि अब देख रहे हो धूप आ गई है। तो चलते हैं गोलापार, और गोलापार के जंगलों में चलते हैं, उसके बाद फिर सीधा हिल एरिया की तरफ चलेंगे। फिलहाल ये चौकी पार करते हैं हमने चोरगलिया वाली, और और आप का मनोरंजन कर रहा हूँ मैं। और आप देख रहे हैं ये सुंदर सा गोलापार के जंगल, गोलापार हल्द्वानी। और हमारा जो ये मार्ग है यह जा रहा है अभी हल्द्वानी की तरफ, लेकिन हम हल्द्वानी ना होकर जाएंगे काठगोदाम की तरफ। तो प्रस्थान कर रहे हैं, आप बने रहिए इस ब्यूटीफुल सी ब्लॉग में, इस ब्यूटीफुल सी मोटो ब्लॉग में। दोस्तों गोलापार के वन में, वनों के बीच से यह जो मार्ग, राष्ट्रीय मार्ग, राजमार्ग निकल रहा है, भारी शीत भारी शीत के बीच बहुत ज्यादा ठंड, और उसके बीच मैं शुद्ध हिंदी बोलने की अभ्यास कर रहा हूं। और हमारी जो स्कूटी, जो हमारा व्हीकल है, उसकी गति है साठ किलोमीटर प्रति घंटा। खुद के शरीर की भी बज रखा है घंटा, तो घंटे भी बजी है, घंटा भी बजा है। यार वाकई में यार शुद्ध हिंदी बोलना कितना मुश्किल है। नांदौर रेंज रेंज खत्म हो गया, नांदौर रेंज का जंगल, और छुकाता रेंज करके शुरू हो गया। छुकाता रेंज का जंगल बहुत बड़ा एरिया नहीं है, लेकिन जो नांदौर रेंज है भैया ये बहुत बड़ा है। जो हमारी ये भाबर और तराई के क्षेत्र में ना, Uttrakhand के तराई और भाबर के क्षेत्र में नांदौर रेंज, आप विश्वास नहीं करेंगे आ, कि भाई टनकपुर में हम भी गए थे नांदौर रेंज में वीडियो शूट करने के लिए, भाई अपने ब्लॉग के लिए, तो वहां भी नांदौर रेंज और नांदौर रेंज इधर आके खत्म हुआ। तो दोस्तों ये आ गया सूर्या मंदिर, और हमेशा मैं यहाँ प्रणाम करके चलता हूँ। ये सूर्या मंदिर, और इसके बाद ये आता है, ये देख रहे हैं आप, ये रोड यहाँ पर ब्रिज बनाने की बहुत ज़्यादा जरूरी है भाई। यहाँ पर हाथी फंसा था अभी जो Uttrakhand में सितंबर में बहुत भयंकर बाढ़ आई थी, तब यहाँ पर हाथी फंसा था। तो दोस्तों काठगोदाम वाले रोड पर चल रहा हूँ और देख रहे हैं आप कितना ब्यूटीफुल बन गया है यार भाई, धूप आ गई है। और भाई इतना कोहरा, इतना सब कुछ झेलने के बाद ना, लगभग मैं बता रहा हूँ आपको, मैं एक सौ दस या एक सौ बीस या एक सौ तीस किलोमीटर लगभग कोहरे में आया हूँ। और उसके बाद जब ये धूप मिलती है ना, तो भाई स्वर्ग ऐसी धरती पर है। वाह यार कितना अच्छा लग रहा है। सामने आप देख रहे हैं पहाड़ियाँ, ये nainital की पहाड़ियाँ हैं। बन के शहर चल रात भर तू और मैं दो मुसाफिर भटकते हम फिरे, ये प्यार है रहता कहाँ, कोई हमको बताए तो हम भी सीख लें। मैं फिसल न जाऊं न न जाऊं, नई नई दोस्ती है, अभी कुछ दिनों से सुना है दिल का राज ही कुछ नया है, कोई राज कम वक्त है छुपाए, खुदा ही जाने के क्या है, है दिल में शक मेरा उसे प्यार हो गया। सो गाइस, मुझे गाना याद आया यार, अच्छे से याद नहीं आ रहा अभी, लेकिन ऐसे ही जब मैं कहीं कहीं भी जर्नी करता हूँ ऐसे अपनी गाड़ी में बैठ के, तो यार मुझे गाने बहुत याद आते हैं यार। और भाई पुराने गाने हों चाहे नाइन्टीज़ के गाने हों चाहे आजकल के गाने गाने सारे सुन लेते हैं, क्योंकि हम मैं हम मैं पैदा हुआ हूँ एटीज़ में और हम बड़े हुए नाइन्टीज़ में। आप विश्वास नहीं मानोगे, जो हम नाइन्टीज़ वाले हैं ना, हमने एक शताब्दी देखी है नाइन्टीज़ से टू थाउजेंड, और हमने तीन जनरेशन अपने आगे पीछे की देखी है, हमने दुनिया चेंज होते हुए देखी है यार। ठीक है, तो हमारे हमारे टाइम पर ही वो नोकिया का छोटा वाला मोबाइल आया और आज इतनी बड़ी स्क्रीन आई। हमारे टाइम पर ही कंप्यूटर आए, कंप्यूटर हमसे पहले आ चुके थे, लेकिन जो ग्रो हुआ नाइन्टीज़ में ही हुआ। तो जितना भी इंडिया ग्रो हुआ है वो नाइन्टीज़ में हुआ है। तो भाई हमने तीन जनरेशन देखी है। तो जो भी नाइन्टीज़ में बड़े हुए ना, जो नाइन्टीज़ में बड़े हुए हैं, सचिन तेंदुलकर को देख देख के बड़े हुए हैं, अक्षय कुमार को देख देख के बड़े हुए हैं, मीनिंग कि शाहरुख खान, सलमान खान, ये जो बंदे होते हैं ना भाई, इन बंदों को ये बंदे हर जगह मैनेज कर सकते हैं। पता है क्या, ये सरसों के साग के साथ मडवे की रोटी भी खा लेंगे और ये बंदे पिज्जा और बर्गर भी खा लेंगे। हम वो वो जनरेशन है भाई। तो भगवान ने हमें उस टाइम पर पैदा किया है, इसके लिए थैंकफुल फॉर गॉड और थैंकफुल इतना ब्यूटीफुल व्यू दिखाने के लिए। वाह, तो पहुंचने वाले हैं काठगोदाम, तो काठगोदाम से आगे फिर हिल एरिया की ब्लॉगिंग शूट करेंगे, तो बने रहिए।
तो जब भी आप आए खटीमा सितारगंज की तरफ से तो यह ये रूट है और इस रूट के थ्रू आप जा सकते हैं nainital. तो ये है काठगोदाम को जा रहे हैं हम, काठगोदाम से नीचे का लोकेशन, और काठगोदाम का ट्राई जंक्शन आएगा अभी। और ये साइन बोर्ड यहाँ से nainital पैंतीस है, रानीखेत तिरासी और अल्मोड़ा छियासी। यही रोक लूँ। तो ये आ गया काठगोदाम के मेन बाजार, मेन मार्केट। और ये ब्रिज क्रॉस करके, अब ये ब्रिज क्रॉस कर लिया, ये ये बहुत पुराना ब्रिज है, आर्मी वालों ने बनाया है, ये आर्मी का ब्रिज है, देख सकते हैं आप। और ये ब्रिज क्रॉस क्रॉस करके आप पहाड़ी एरिया में क्रॉस करेंगे Uttrakhand की कुमाऊं रीजन में। तो तभी बोलते हैं हल्द्वानी को और इस काठगोदाम को कुमाऊं का द्वार, इसी वजह से बोलते हैं, क्योंकि यहाँ से हिल एरिया स्टार्ट हो जाता है। मुझे हिचकी लग रही है और हिचकी कोई याद नहीं कर रहा मुझे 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 भाई भूख लग गई है, नाश्ता करना है मैंने। पहुँच गए रानीबाग, ये है रानी का रानीबाग और यह है रानीबाग का शिवदास चित्रशिला तीर्थ। और थोड़ा पीछे था शीतला देवी मंदिर। यहाँ का मैंने एक ब्लॉग बनाया है रानीबाग में, जो शीतला देवी मंदिर है, बहुत बड़ा मंदिर है, तो मेरे चैनल पर आप जाकर देख सकते हैं। यह है रानीबाग और हम चल रहे हैं अभी nainital की तरफ। और यह है nainital रोड। तो हल्द्वानी से nainital की तरफ जो रोड जाती है nainital रोड, हम उसी पर चल रहे हैं। तो मुझे बेसिकली मैं nainital नहीं जा रहा हूँ, तो मुझे जाना है ज्योलीकोट। और ज्योलीकोट में ही मैं ये मोटो ब्लॉगिंग कंप्लीट कर दूँगा, मतलब ख़त्म कर दूंगा। उसके बाद फिर मुझे distance between वाले subham Gupta भैया को देना है, गाड़ी क्रॉस कर लेते हैं यार, हो जाएगा। तो subham Gupta भैया को देना है अपनी स्कूटी और ये मोटो ब्लॉगिंग का सेटअप। तो वहाँ तक मैं कर रहा हूँ, तो वहाँ तक मैं मोटो ब्लॉगिंग कर रहा हूँ। तो nainital यहाँ से बत्तीस, रानीखेत है बयासी और भीमताल है सत्रह। अगर तो अभी आपको जो ये ट्राई जंक्शन दिखेगा, जो ये नीचे को रोड जा रही है, जहाँ पर ये मेरे सामने वाली गाड़ी जा रही है, ये रोड गया भीमताल की तरफ। और ज्योलीकोट के लिए मुझे जाना है तो मैं जाऊंगा इस nainital वाले रोड पर। तो आगे चलेंगे अभी दो गांव में, और दो गांव में हम मैं खाऊंगा पकौड़ी चाय, और उसके बाद फिर ज्योलीकोट में जाकर आपको distance between वाले subham Gupta भैया से भी मैं मिलाऊंगा। और ये जा रही है एच एम टी को रोड, जो पुरानी एच एम टी फैक्ट्री थी। एंजॉय लीजिए nainital के इन रोडों का, कहीं पर धूप है, कहीं पर छाँव है। तो यहाँ तो मैं जा रहा हूँ nainital की तरफ और ब्यूटीफुल प्लेस है यार, हमेशा औसम रहता है। पता हम लोग पता क्या है, जितने हम हल्द्वानी खटीमा के रहने वाले लोग हैं ना, जब भी हम nainital आते हैं ना, तो nainital के लेक इतनी बार देख ली है, वो भी बहुत अच्छी है, ब्यूटीफुल है यार, हमारी एरिया की सबसे बड़ा टूरिस्ट प्लेस है। लेकिन हम nainital नहीं जाते हैं, हमें क्या मज़ा आता पता है, इन रोडों का मज़ा आता है, ये जो चलने का मज़ा है ना पहाड़ी एरिया में, इससे बेटर और कुछ नहीं है लाइफ में। भाई हमारी स्कूटी भी किसी से कम नहीं है, मेरी स्कूटी भी किसी से कम नहीं है। मैं बुलेट वाले को पछाड़ रहा हूँ, देख लो, ये देख लो, पछाड़ दिया ना बुलेट वाले को। अब मत बोलना एक्टिवा वन ट्वेंटी फाइव किसी से कम है, ठीक है। तो पहुँच गए हैं पकौड़ी वाली दुकान पर, देखते हैं भैया आग आग सेकते हैं थोड़ा। और भाई चाय मिल जाएगी? और ये पकौड़ी वो वाली गर्मा गर्म वाली दे दो यार। हाँ चाय के साथ। तो पहुंच गए भाई दो गांव, और पकौड़ी, कुल्हड़ वाली चाय और ये चटनी। पीछे है आग, थोड़ा सा रिलीफ मिला भाई। वाह चलें। बीच में थोड़ा वाइड एंगल कैमरा मिस हो गया था, इसकी वजह से ये मेरा पोर्शन आपको नहीं दिख रहा होगा, बट अभी दिख रहा होगा। और ब्लॉग वहीं क्लोज करूंगा मैं, उसके बाद फिर छोटी सी एक ब्लॉग बनाऊंगा subham Gupta भाई के साथ। सो ऐसे ही सपोर्ट बनाए रखिए भाई लोग और ब्लॉग देखते रहा कीजिए। ये देखिए कितना बड़ा सांड है, सॉन्ग गाऊँ। तो ये है गाइस दो गांव, और ये जा रही है हल्द्वानी से nainital बस। और सॉन्ग ये है, सुन ले दगड़िया बात सुनी जा, बात सुनी जा तू मेरी, दिन दी मैं नाचू तेरो, आँखों में अनार तेरी, आहारे मुखड़ी तेरी बुरासी जफूल सुआ बुरासी जफूल, घड़ी घड़ी मेरा सुआ मन में हिलोरा भागे मन में हिलोरा, सुन ले दगड़िया बात सुनी जा, बात सुनी जा तू मेरी।
सो गाइस जा रहे हैं ग्रीन लस्ट की तरफ और ये है नीचे कैंपिंग होती है। अगर आप कभी भी nainital आए तो जूलीकोट में बहुत अच्छा ऑप्शन है ये आपके लिए कैंपिंग करने का। तो शुभम भैया से हम डिटेल पूछ लेंगे और मैं ये भी बता दूं कि अगली जो भी ब्लॉग होगी वो शुभम भैया के साथ ही होगी। सो देखते हैं, ये काफ़ी डाउन है यार भाई, ब्रेक लगा लगा के चलना पड़ रहा है। तो ग्रीन लस्ट रेस्टोरेंट की तरफ हम जा रहे हैं और थोड़ा सा नीचे बोला, नीचे तो है ये पूरा ही खतरनाक ही डाउन है भाई। तो यहाँ पर तो बिल्कुल जीरो की स्पीड से चलना पड़ेगा। तो भैया यह है ग्रीन लस्ट रेस्टोरेंट जहाँ पर शुभम भैया रुके हुए हैं और ये है कैंप एंड रिसोर्ट। आ गए भैया, आ गए आ गए आ गए आ गए, शुभम भैया दिख गए। हम थोड़ा नीचे चले गए <laughs> थोड़ा ज़्यादा नहीं था, आधा किलोमीटर भी नीचे पूछा।
हाँ मुझे लग रहा था।
ठीक है छोटे।
बस बहुत बढ़िया, आइए।